अगर आप आप टाइगर 3 देखी और आप सोच रहो कि मज़ा नी आया इसकी पिछे वज़य क्या है इसमें अरजीर सिंग से गारा भी कवा लिया और इमरार हासमी से मार भी खा लिया और कैमियो भी खरवा लिया पठान से और टाइगर की दहाड भी करवा लिया लेकिन मज़ा फिर बिन याया तो आपको बतातो ये 2 गंटे 36 मिंट की टाइगर 3 स्पाई यूनिवर्स की स्पाई सिरीज की सबसे कमजोर फिल्म है और इसकी सबसे बड़ी कमजोर ही इसके कहानी है आगे पढ़ने से पहले आपको बता दो ये मत कहतना कि मैं स्पाईलर दे रहा हूँ क्योंकि जब डाक्टर साहब ने खुल स्पाईलर दे दिया है और खुल टोटे डिपेंड हो गये है कैमियो और एक्सल पे तो मैं आपको क्यों ना स्पाईलर दूँ तो ऐसे मगर आपको स्पाईलर दे भी दूँगा तो कौन सा बड़ा गुना कर दूँगा जहां सबसे कमजोर इसकी कहानी है मिशल सुरू होने से पहले आपको बता रहाते है कि टाइम पास और वो टाइम पास ही आपका रंग से होता नहीं है और जब मिशल कर नाम टाइम पास रखा तो मेकर ने आपको पहले ही हिंट दे दिया इसको अब सिर्शली लेना मत जब टाइगर अपने दोस्त को बचा के लाता है उसका दोस्त मरते मरते बता है कि जोजा जो उसकी पतनी है वो डबल एजेंट है मतलब पाकिस्तान के लिए इतना सक तो पहले भी नहीं करता था जब ओफिसली वो एजेंट हुआ करती थी पाकिस्तान की जो टाइगर पहले शक नहीं करता था अपनी वीवी पे जो ओफिसली उस टेम एजेंट हुआ करती थी अब शादी होगी बच्चा हो गया काफी साल बीद गये उसके बाद वो अब सोचो अब ये कितनी बात हजम होने वाली है ये आइकोनिक कहानी लिखने वाले लिखक के लिए बहुत ग्याना तोफों के सलाम है मिलनी चाहिए अगर इतने मादर आपका हाजमा खराब ना हुआ हो तो आपको अदली स्टेप पे लेके जाता हूँ जहां पर बताया र आर्मी है और जो और भी उनको पॉलिटीशन है वो तकता परड़ करना चाहते हैं विजन्स यह है कि वो प्राइम मिनिस्टर दोफ्ती चाहती है भारत से और अमन पीश चाहती है लेकिन वहां की आर्मी और कुछ पॉलिटीशन नहीं चाहते है जिसमें से सबसे प्रमेंट आम होता है एकस आई एस आई डिप्टी डारेक्टर आतिस रहमान का अब जोजा टाइगर के पतनी वह कटपकली बन जाते है आतिस रहमान की उसके लिए काम करने लग जाती है अब सोचो की मतलब की कितना बलंटर करते जा रहे हैं कहानी में यह जो जो यह त्यार कर दिया अपने देश को अपने उस एजनसी को और अपने उस कैरियर को फिर से वही जोया पाकिस्तान के लिए काम गंड लग जाती है और वो जोजा होती है एक रौ एजन्ट की वाइफ सोचो कितनी हजा मनवली बात ही अब तीसे स्टेप पे आ जाओ हाजमा और खराब करता हूं आप अब भाटं करो एजन्ट और पाकिस्तान के एजन्ट दोनों मिल्के एक निउकलीयर का कोड़्चुराते हैं अब देखो कारजों में कितना प्रेम है बॉलिवोड रोट कितना आपसेस से बताने के लिए कि नहीं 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 पाकिस्तान कितना अच्छा है तुम्हें यूटू पे आप देखो स्टेटमेंट हर हाल में वो काफिरों को हिंदुस्तानियों को मार देना चाहते हैं इंडिया के लोग आपको कैसे लगते हैं लेकिन प्रेम बहुत है और वो प्रेम बस बॉलिवूड देख पाता है अब चोथे इस्टेप पे आजओ जहाँ पर सर्मान खान का करेक्टर टाइगर और करेक्टर जोजा दोनों मिलके वहाँ के पीम को बचाते हैं उनकी ही आर्मी से और इतना है नहीं स्टोरी को पचाने के लिए कहाने में कुछ और हाजमोला दिया गया है हाजमोला यह है कि पाकिस्तान के बच्चों से वहां के प्रायम मिनिस्टर से भारत का राष्टगान गवा दिया जाता है ताकि लगे ओओ-ओओ ओओ-ओओ देखो पाकिस्तान तो हमारे राष्टगान, हमारे एंंधम तक गाते हैं वो पल सुलते हुए, सरीक रोंगते खड़े तो होते हैं लेकिन सर के बाल भी खड़े वालते हैं कि ये क्या फुद्धूपंती चल ले है फिर याद एक नहीं है, बॉलिवूट की फिल्म है जो आज फिल्में बना पा रहे हैं अगर पाकिस्तान ना होता तो किसको अच्छा दिखाता हो और मुझे लगता है कि जिन्ना का यही कर्ज बॉलिवूट अब हर फिल्म में पाई पाई उतार रहा है पाकिस्तान को अच्छा दिखा गए पर इसके बाद वो सीन दखा गया टावल का जहाँ पर कैटरिना कैप दो फिमेल से फाइट करवाते हैं टावल में अब इसके पीछे वज़े क्या लगते हैं इसकी पीछे मुझे ऐसा लगता है कि देखो बॉलिवूड की फिर्वल पर अक्सर जो एक्टरस होती हैं क्या करती हैं वो आइटम सौंग करती हैं भारती एक्टरस बॉलिवूड की एक्टरस वो जानी जाती हैं अपने आइटम सौ के लिए बीडी जलेले मुझनी बदराम होई शीला जी जवानी और किसी चीज के लिए नहीं लेकिन यहाँ पर वो तिलिस में तोड़ने की कोशिच की जारेग नहीं बॉलिवुड की एक्टर्स से हम आइटम सौंग ही नहीं साइट भी करवाते हैं यहाँ पर बताने एक चेश्टा की जा रही है कि हम एकुली ट्रीट करते हैं हीरो हिरो इन दो रोपो और आपको बता दो इस फिल्म में कई जगहें केटरिन कैफ का कॉमबैट सीन है और वो कॉमबैट सीन देखके आपको लगेगा कि हाँ दीबिका पादुकोर से बहुत उपर है फाइट करने के मामले में और बात करें बाइजान के एक्टन सीन की दिको बाइजान ने भी एक काम है जो क्लोज में शोट है वो भाइजान का है और जहां पर भाइजान डाइलाग डिलीवरी करते हैं आपको लगे गई है सोगे उटके आए अब ब्रूस भी नहीं कर रखा है इनको बोलने में बहुत ही ज़्यादा आलस आ रही है पहले तो भाइजान अपना बेल्ट हि बहुत बोलगता है और यदुर्गती सारमान खाट खुद कर रहे हैं या पी डायेटर सारे मिलके कर रहे हैं ये बात मेर अबसें हवादा लेया पठां से कि वह समुलि वी उसकी मिशन में कहीं हेल्प करेगा तो यहां पर हिल्प होई है कैमियो करवा के पठा रहा नहीं होना चाहिए। कि सारु खान का कैमियो और एकी स्क्रीन पर एकी फ्रेम में दोनों एक्टर पर देखना पैसा वसूर होना चाहिए था लेकिन वहाँ पर सारु खान का कैमियो नहीं बक्चोदी करवाई यह आपको सही बता दूं एक्शन हुआ यारी दिखाई गई शोले वारा स्कूटर भी लगकाने पाएं और लास्ट में वार टू का टीजर च lijख का दिया गया है मेरे साबसे कैमियो नहीं का जाना ची क्योंकि असतितर से कोई लिए देतना था नहीं वो चिपका दिया गया कि को की सेकसी लग रहा है लेकिन वो टीजर ठीछ ठाक ता आपको बता दो जो फिलम को इसका कोई मतलब नहीं है ये टीजर बस आपको बताया गया है कि आप और वाल टू का काम शुरूव हो चुका है तो ये सारे पहलू थे जो फिल्म खतम भी हो गई मज़ा पे नहीं आया वज़ाई यही है कि टाइजर स्रीज की सबसे कमजोर फिल्म थी और साथ में सबसे वाहियात कहानी थी जहांपर टाइजर 3 को मिशन के नाम पे पाकिस्तान को अच्छा दिखाने का मिशन मिला हुआ था और वो मिशन में कामयाब तो बिल्कुल नहीं हुए क्योंकि हिंदुस्तान के अवाम तो अच्छी तरह जानती है कि पाकिस्तान के लोग पाकिस्तान की अवाम पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की आर्मी हिंदुस्तान के लिए क्या सोचती है पाकिस्तान इस पाकिस्तान से कि हर फिल्म में उनकी एजेंडे पे फिल्म मिनानी पड़ रही है अगर ऐसा ही चलता रहा स्पाई उनिवर्स की स्रीजे चलती रही इसी कंटेंट पर इसी धर्रे पिताब को बता दूं अगली कुछ सालों में एक भी ओडियस नहीं मिलने वाली मिलेंगे तो बस वही चपरी फैन जो सर्मान खान सारुखान के फैन है जिनको किसी चीसे मतलब नहीं है मतलब है तो स्क्रीन पे उनके खुदा नाचते हुए चाय वो पठान चाय वो टाइगर तो दो तो यह मेरा छोटा सा वीडियो आपको लगा कैसा बताओ कमेंट बोक्स म मिलते हैं फिर किसी वीडियो तो तो पर नमस्कार जैहिंद वन्ने मातर